नैनिताल में सल्मान कुर्शीत के घर पर हुई आगजनी के पीछे कौन? अमरावाती में पुलिस एक्शन पर किस ने उठाए सवाल? जैपुर के कॉलेज में नमाज पर बवाल क्यों? नैनिताल में कॉंगर्स नेता सल्मान कुर्शीत के घर में आगजनी और तोल फोड हुई है नैनिताल के शीतला इलाके के घर में कुछ लोगों ने सल्मान कुर्शीत के घर को निशाना बनाया फिलाल पुलिस इस मामले की जांच कर रही है समाजबादी पार्टी की नेता अब्बू आजमी ने कंगना रनावत पर बिवादत बयान दिया है उन्होंने कहा कि कंगना को ग्रफतार करके जेल भेज देना चाहिए उन्होंने आजमकड का नाम बदलने पर भी सरकार को चिताब नी दी और कहा कि आजमगड का नाम बदला तो उनका नाम भी अब्बू आर्यम होगा अमराबती हिंसा मामले में कई बीजेपी नेताओं समेद पचास से दाधा आरोपियों गिरफतारी हुई है पूरमंत्री अनिल बॉंडे को भी अरश किया गया है इस मामले में पुलिस ने 15 फाया दर्श की इस बीच कई बीजेपी नेताओं के घरों पर चापे मारी भी हुई अमराबती हिंसा पर हुए पुलिस एक्शन पर बीजेपी ने सवाल खड़े किये हैं बीजेपी नेता राम कदम के मुताबिक अमराबते में पुलिस ने एक तरफा कारवाई की तो बीजेपी नेता नितीश टाड़े ने इस मामले में रजा कित्मी के खलाव कारवाई करने की मांग की है दिली के जेणियो में एक बार फिर एबीपी और लेफ्ट समर्तक एईआएसे के चात्र गुटों के बीज चड़ब हुई एबीपी के मताबिक जेणियो में मीटिंग के बाद एईएसे से जुड़े चात्रों ने आकर उन से मार पीट की इस ज़ाड़ा पे एबीपी से जुड़े कई शातर घायल हो हैं और पुलिस जाच में जुटी है जैपर के कॉलिज में नमाज पढ़ने के मामले में सियासत करमा गई एबीबीपी कारेकर्ता ने कॉलिज में नमाज पढ़ने पर विरोत प्रदरशन किया और कॉलिज परिसर में ही हनमान 40 का पार्ट के है इस जोरन पुलिस की मौजूदगी में जम कर हंगामा हुआ मणीपूर हमले में शहीद हुए करनल विपलातर पाठी और उनके पति-पतनी का शव जब 36 गड के रायप पर पहुँचा तो हजारों लोगों की आखें नम थी शहीद को भावभी ने शद्धांजरी देने के लिए पूरा शहर उमर पढ़ा पूरे समान से शहीद को अंतिम विदाई दी गई जेपी नटा ने उत्राखंड के चमूली में शहीद समान यात्रा को संबोधित किया उन्होंने कहा कि 7 दिसंबर तक करीब 1734 स्रैनिकों के आंगन की मिट्टी सेने धाम पहुँचाएगी शहीद समान यात्रा 700 प्रखंडों से होकर गुजरेगी परवाह देशकी सोमवार से शुक्रवार राद 10 बजे TV9 भारत वर्षपर